दोस्तो नमस्कार अक्सरम देखते हैं कि जब भी फिमेल डोग को क्रोस करवाते हैं तो क्रोस करवाने के बाद वो एक बार के लिए खाना पिना बंद कर देती है और लगवग 50% जो डोग ओनर्स हैं उनकी ये सिकायत आती ही है कि उसने खाना पिना बंद कर दिया तो ऐसी कंडिशन को दूर होने में कम सकम एक या दो दिन का वक्त लगेगा इसलिए एक या दो दिन खाना नहीं खाएगी उसके बाद खाने लग जाएगी नमबर बन बात क्योंकि बहुत सारे कमेंट इसके उपर आ रहे थे नमबर टू बात यह है कि हम अक्सर सोचते हैं कि ऐसी कं आते ही हैं तो पंपकिन आप लाएं और पंपकिन ला करके उसे पंपकिन खिलाने की कोशिश करें इससे क्या है गड़ पावर बढ़ेगा और जल्दी से जल्दी वापिस खाने लग जाएगी इसके साथ आप लिवर टॉनिक दे सकते हैं दूसरी कोई दवाय ना ही दे तो अच्छा है तो लिवर टॉनिक जैसे लिव फिप्टी टू एट जो सिर्व आती है उसे आप अगर लिक्विड लिव फिप्टी टू जो आती है उसे आप दे सकते हैं बहुत ही बढ़िया है लिवर टॉनिक और ऐसी कंडिशन में कोई नुकसान भी नहीं करेगा आप 15-15 ml स देते हैं तो यह अगर दो या तीन चार दिन तगा आप देते हैं और पंकिन खिलाते हैं तो उससे उसकी गट पावर जो है को सेट हो जाएगी कोई दिक्कान नहीं यह इस्ट्रेस वाली कंडिशन होती है इसमें ज्यादा गबराने की जरूरत नहीं है